ओम नमर शिवाय दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंट्स इस वीडियो में मैं एनर्जी अपडेट दे रही हूँ जो मुझे एक दो दिन से फील हो रहा है कल रात को मैंने कमिन्टी पोस्ट पर डाला था कि कुछ लोगों को सेक्रिल चक्रा में बहुत पेन हो रही होगी या लोवर चक्राज में ठीक हैं तो इसी तरह की एनर्जी मुझे एक दो दिन से रिसीव हो रही है कल दोपहर से ही मुझे ऐसा फील हो रहा है कि काफी सारी फैमिनाइन्स को सेक्रिल चक्रा में पेन हो रहा है बहुत स्ट्रॉंग पेन या कईयों के लोवर चक्राज में बहुत ज़रा वाइब्रेशन फील कर रहे होंगे ठीक है कुछ लोगों की back में pain हो सकता है कुछ लोगों को जो हमारी backbone होती है बिल्कुल lower point वहाँ पे pain हो रहा होगा तो इस तरह से lower chakras में आप लोग pains या vibrations feel कर रहे हो ठीक है काफी लोगों को ऐसा feel हो रहा होगा ये आप लोग अपने masculines की energy पिक कर रहे हैं क्योंकि इस वक्त जो masculines है highly ascension की process में है उनका awakening का process बहुत ज़रा fast हो रखा है इस time ठीक है आप उनही की energy पिक कर रहे हो इसी वज़े से आपको आपके lower chakras में vibration या pains feel हो रहे है highly ascension चल रहा है masculines का अब आने वाला जो new moon है 6th को 6th October को जो new moon है उससे पहले इसी थरह की energies आप लोग feel कर सकते हैं क्योंकि new moon के आसपास वैसे भी थोड़ा जो हमारे अंदर के suppressed emotions होते हैं वो बहार आते हैं तो masculine के उपर अभी एनर्जी थोड़ी ascension की चल रही है divine उनका ascension करने में उनकी help कर रहे हैं तो अभी आप लोग भी उनकी energies बिक कर सकते हो थोड़ा बहुत disbalance आप लोग हो सकते हो बीच बीच में sadness feel होना, बिनवजे रोना आना इस तरह के काफी सारे symptoms आप लोग भी feel कर सकती हो उस लोगों ने comment किया था कि मुझे masculine का face नज़र आ रहा है बार बार of course आपके जो masculine है connect करने की कोशिश कर रहे है energetically आप से इसलिए आप लोग इस तरह की चीज़े feel कर रहे हैं एक दो दिन से मुझे इसी तरह के message मिल रहे हैं और ये confirmation मुझे अपने dream से हुआ है dream के थूँ मुझे ये confirmation मिला है जिसमें मैंने यही देखा कि बहुत से masculine का awakening का process बहुत strong हो चुका है इस वक्त तो feminize आपको बहुत ध्यान रखना है बिल्कुल भी energy नहीं देनी है detachment में ही रहना है कहीं आप लोग फिर से attachment में आ जाएं कि masculine pain में है हम उनको energy दें या कुछ healing करें आपको कुछ नहीं करना है आपको सिर्फ खुद पर focus रहना है अपने चक्रास पे काम कीजिए lower chakras में problem हो रही है तो lower chakras पे जादा work कीजिए sacral chakra पर अच्छे से काम कीजिए grounding कीजिए अपने lower chakras पे अपने सभी chakras को equally balance कीजिए आप आपको बिल्कुल भी masculine की तरफ ध्यान नहीं देना है ठीक है डिवाइन उनकी awakening अपने तरीके से करा रहे हैं बिल्कुल अगर emotions feel होते हैं बीच में missing की energy आती है तो इस okay ठीक है वो आप उनकी energy बिक कर रहे हो लेकिन आपको attachment में नहीं जाना है ठीक है अगर आपने यहाँ पर कोई गलती की तो इसमें आप लोग फिर से divine के काम interaction कर देंगे तो फिर से यह आपका process लेट हो जाएगा तो आप लोगों के लिए यही guidance है आप लोग खुद पर काम कीजिए अपने चक्रास को activate कीजिए अच्छे से clean कीजिए अपनी grounding कीजिए अपने आपको अच्छे से balance कीजिए क्योंकि आने वाले new moon तक इसी तरह की energies रहने वाली है ठीक है because जो masculine है उनका highly ascension चल रहा है इस वक्त तो उनको divine पर बिल्कुल surrender कर दीजिए और आप खुद पर अच्छे से focus कीजिए अपने आपको balance कीजिए और इतने ज़्यादा आप divine में surrender हो जाए इतने ज़्यादा merge हो यह divine में ठीक है कि divine आपको as a blessing आपके masculine ही देंगे यह बहुत से लोगों का reunion आने वाले time में होने वाला है तो इसी वेज़े से उससे पहले का highly जो final ascension चल रहा होता है masculine का वो चल रहा है तो इस वक्त अगर आप अपने masculine को ज़्यादा energy देंगे या attachment दिखाएंगे तो वो बीच में ही process रुक जाएगा बजाए के वहाँ ध्यान देने के आप लोग खुद पर focus कीजिए जैसी भी missing energy है रोना आ रहा है इस चोके आपकी purging हो रही है purge out कीजिए कोई बात नहीं ठ खोड़ा busy थी तो मैं वीडियो बना नहीं पा रही थी इसी दिए मैंने रात को community post पर डाला था क्योंकि मुझे बहुत जाला strong एसी energy pick हो रही थी तो आप लोग अपना ध्यान रखेगा अपने आपको balance कीजिएगा ठीक है बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है और masculine आपके कहीं नहीं जाने वाले हैं बस आपको अपनी prayers में यूनिवर्स से यही pray करना है कि जो आपके masculine है उनका ध्यान रखेए ठीक है उनका भी awakening का process अच्छे से हो यही आप लोगों को pray करनी है ठीक है दोस्तों early morning वीडियो बना रही हूँ इसी वज़े से ताकि आप परेशान हो रहे हों काफी सारे लोग तो आप लोगों को guidance में सके ठीक है ध्यान रिखेगा अपना दोस्तों God bless you all love you all